आप देख रहे हैं MP7 News सच तो सच है हर ख़बर सत्यता पर आधारित देखते रहिए MP7 News आप भी कोस्टेबल विक्रम जी शेखावत के विरुद आईटी ओं पांक सो एक्टमी मुकत्मा दर्ज सस्पेंट किया गिरफतार की भी होगी त्रेस्दरी जान शुरू आजमेर की पुलिस सदिक्षक जगदिश्चतर शर्मा ने फिर सागजनी की अपने वांट सबनमबर आजमेर की ब्याबर उखट के DSP हीराला सेनी और जयकूर कमिशनेट की महिला कोस्टेबल के अश्रील विडियो का मामला अभी शान्त भी नहीं हुआ था कि 20 सिदमबर को अजमेर जीले के ही पिसांग्डा पुलिस सदिक्षक पर तेनाथ एक कोस्टेबल दुगारा कोलेज की नावाली चातरों को वर्टसप पर अश्रील फोटो और वीडियो भीजने का मामला प्रकाश में आया है आरो फेकी कोस्टेबल ने चातरों पर भास्तिक दबाव बनाया और वर्टसप पर स्वयां के अश्रील फोटो एमों वीडियो संदेश भीजे चातरों को अपने भकार पर भुलानी के लिए भी दबाव डाला गया चातरों का आरो फेकी 22 दिसंबर 2020 को भी पुलिस स्टेशन पर लिखित में शिकायत दी थी लेकिन कोई कालिवाही नहीं होई कालिवाही नहीं होने के कारण ही आरो पी जिफाय चातरों को ज़्यादा तम करने लगा 20 सितंबर को बंचाय समीती सदस्य प्रदीप कुमावत ने चातरों की ओरते एक शिकायत अजमेर रामी शित्र के डीस पी अमित महरणा को दी इस शिकायत में वो वोट सब चेट और अश्रील वीडियो भी दिये जो कोंस्टेबल ने चातरों को भीचे थे जीला पुलीस अदिक्षक जगदिश शर्मा ने पुलीस की चवी से जुड़े इस मामले को गंबिरता सी लिया और रात को ही कोंस्टेबल के विरुथर आईटी और पाक्सो एक्ट में मुकदमात दर्च कर लिया आरोपी कोंस्टेबल विक्रम सी शेखावत को सस्पेंड कर करने के आदेश भी चारी कर दिये स्पी ने बताया कि दर्च मुकदमे की जाँच नसीराबाद के थाना अधिकारी से कराई जाएगी पूर्व में दी गई शिकायत पर कारिवाही नहीं होने के मामले की जाँच आईपीएस अमित महरणा को दी गई है स्तम्बंद में पिसा अधिर शर्मा ने माना कि अपराद एक व्यक्ति करता है लेकिन छवी पूरे महकवे की खराब होती है उन्होंने कहा कि आरुपी कोस्टेबल की गिरफ्तारी की जाएगी इस मामले में दोशी किसी भी व्यक्ति को बक्षात नहीं जाएगा शर्मा ने कहा कि उन्होंने अपना वाट्सप नंबर 9414007742 कई बार सालवचे नहीं किया है इस नंबर पर जो भी शिकायत या सुषना प्राक्ति होती है उस पर ततकाल कारिवाही की जाएग यदि पिसांगना के छात्रों की पुलिस स्टेशन पर सुरवाइग नहीं हुए तो उन्हें मुझसे संपर्द करना चाहिए था कार्यका सवय में सरलता के साथ मैं सभी को मिलता हूँ एस पी शर्मा ने एक बार फिर जिले भर के लोगों खास कर महिलाओं से आधर किया कि पुलिस स्टेशन पर सुनवाइग नहीं होने पर सीदे मुझसे तुमपत किया जाए मुझे मेरे वाटसक नमबर पर भी सुचना दी जा सकती है पुलिस की छवी खराब पी सांगना के एक कोंस्टेबल दुआरा नाप वाली चात्रों को अश्रिल संदेश उर वीडियो भेचने से एक बार फिर राजस्तान पुलिस की छवी खराब हुआ है पिछले दिनों ही ब्याबर के डी एस्पी हीराला स्तेडी और एक महिला कोंस्टेबल का अश्रिल वीडियो वालन होने के बाद राजस्तान पुलिस की छवी देश भर में खराब हुई अभी यह मामला शांत भी नहीं हुआ था कि एक कोंस्टेबल का मामला उजादा हो गया वले ही गलती एक कोंस्टेबल ने की हो लेकिन पूरे पुलिस महकमें को परिनाम भुगतने होंगे हाला कि एसे मामले पर मुठ्य मंद्री अशो गहलोत बहत गंबिल है लेकिन पुलिस में एसी घटनाय रूप नहीं रही है मालूपों की गहलोत के पास इक ग्रह विभाग है ब्यावर वाले प्रक्रण में डीएस्पी हीलाला सेनी और महिला कोंस्टेबल की बरखास्तगी की कारिवा है अंती चरण में है जैपूर की विशेश अदालत में 20 सितंबर को ही दोनों आरोपियों को जेल भेजा है आप MP7U चैनल को सब्स्राइब करें, लाइब करें वर बेल आइकों को प्रेस जरू करें